दोस्तो लेटेस्ट न्यूज और लेटेस्ट अब्लेट्स के लिए सब्सक्राइब बटन को प्रेस करना ना भूले और साथी साथ इस बेल आइकोन को भी क्लिक कर दिजिए बिक बस 11 के कंटेस्ट मेह जबी के उपर क्या सच में कोई भूत आया था की नहीं इससे जुड़ी कहानी के बारे में जानने के लिए इस वीडियो को पूरा देखे कलिश टेवी का मसगूर रियालेटी सो बिक बस 11 के घर में वाग हर रोज बढ़ता जा रहा है लेकिन बिक बस 11 के सेवेंटीट एपिसोड में कुछ ऐसी घटना हुई जिसे देखकर सारे घर वाले डड़ गए दरसार बिक बस 11 का एक वीडियो सामने आया है इस वीडियो में महजबी कुछ ऐसा रियाक्ट करती हुई दिख रही है मानो उन पर कोई भूत आ गया हो और उन्हें देखकर सारे घर वाले बुरी तरह से ड़ जाते है जी हां बिक बस 11 के घर में रात को सभी घर वाले उस वक्त बहुत बुरी तरह से ड़ जाते है जब महजबी अचानक अपने विस्तर पर बैट कर एकदम चुप चाप सब को घुड़ने लगती है उन्हें देखकर ऐसा लगता है कि मानों उन्हें कोई सूपर नैचुर पावर आ गई हो इस दोड़ान सभी घर वाले उन्हें काफी देर से नोटिस कर रहे होते है और कई बड़ महजबी कहकर भी बुकारते है लेकिन महजबी कुछ नहीं बोलती जिसके बाद सभी बहुत बुरी तरह से डढने लगते है सभी घर वाले उनके चारों तरफ घूमते हुए नजर आते है इस दोड़ान आकास ददलानी ये कहते हुए नजर आ रहे है कि वहीं बंदगी और जोटी आपस में बात करते हुए नजर आ रही है जोटी बंदगी से कह रही है कि सारे लोग मैं जबी को इस तरह से देखकर बहुत ड़ गए है न तो वहीं बंदगी ये कहते हुए नजर आ रही है कि इतनी गलत लेवल की एक्टिंग करने से असली में भी वो सारी चीजे हो जाती है हम आपको याद दिला दे कि एक पर पहले भी इस सो में सिवानी दुरगा ने भी कुछ ऐसे ही हरकत की थी जिसे देखकर सारे घड़ वाले डड़ गए थे तो क्या सच में पिक बस के घड़ में किसी भूत का साया है दोस्तो इस न्यूस के वाले में आप अपने राय हमें नीचे दीगे कमेंट्स को दरह बता सकते है और हमारे वीडियोस को लाइक, सब्सक्राइब और शेर करना ना भूले आगे और भी खबरों के लिए बने रहे हमारे निस सुत्रा चानल के साथ धन्यवाद